तो क्या हाल है मेरे भाइयों का? सब बढ़िया है ना? मुझे पता है आप काफ़ी टाइम से कमेंट्स कर रहे थे और कल वाली वीडियो पे भी बहुत सारे कमेंट्स आए कि आपको मोटो Edge 40 का कैमरा कंपैरिजन देखना है और काफ़ी सारे फ़ोन्स भी आपने सजेस्ट करे, Samsung S21 FE के साथ करो, Pixel 7a, Vivo V27। तो camera comparison video most probably मैं कल रात को नौ बज के पाँच मिनट पे अपलोड कर दूंगा, बस थोड़ा वेदर साथ दे दे, बारिश ना हो तो। लेकिन Moto Edge 40 को यूज़ करते हुए मुझे काफ़ी दिन हो गए हैं, तो मेरा एक्सपीरियंस इस फ़ोन के साथ कैसा रहा और थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की अगर प्राइस को कंसिडर करें तो कंपटीशन बहुत टफ है, because इस प्राइस सेगमेंट में आपको कमाल की परफॉर्मेंस, स्पेशली गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी चाहिए तो भी फ़ोन्स अवेलेबल हैं, जैसे कि iQOO Neo seven, Poco F five. Let से अगर आपको थर्टी थाउजेंड में ही बेस्ट कैमरा फ़ोन्स चाहिए तो उस केस में Vivo V27 एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, Samsung S21 FE बहुत अमेजिंग ऑप्शन है। वैसे मैंने दोनों का कैमरा कंपैरिजन करा हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा तो वो वीडियो देख सकते हो। नाउ इन सब अमेजिंग फ़ोन्स की एग्जिस्टेंस के बाद भी मोटोरोला ने डिसाइड करा कि हम भी थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट में कम्पीट करेंगे और उन्होंने लॉन्च कर दिया मोटो Edge 40 को। और ये फ़ोन अपनी सेल के फर्स्ट डे ही आउट ऑफ स्टॉक भी हो गया फ्लिपकार्ट पे। अगर आपको ऑफलाइन से परचेस करना है तो रिलायंस डिजिटल पे अवेलेबल है, आप ऑफलाइन में पता कर सकते हो। बाकी मैंने प्रोडक्ट टैग कर दिया है, आप डायरेक्टली यूट्यूब से भी परचेस कर सकते हो। Guys frankly speaking first sale में Moto Edge 40 का आउट ऑफ स्टॉक होना मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं करा था, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसको कंसिडर करते हुए आप में से काफ़ी सारे लोगों को ये फ़ोन वैल्यू फॉर मनी लगा होगा और वैसे ये वैल्यू फॉर मनी है भी। इसके अंदर अमेजिंग ओलेड डिस्प्ले दी गई है 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। फ़ोन का डिज़ाइन काफ़ी स्लीक है, फ़ोन काफ़ी लाइट वेट है और उसके साथ साथ मेटल का फ्रेम भी साइड में दे दिया गया है, जो नॉर्मली आज की डेट में फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के फ़ोन्स में भी देखने को नहीं मिलता है। इतना ज़्यादा स्लीक फ़ोन बनाने के बाद भी इस फ़ोन में I P sixty eight dust and water resistant की रेटिंग दी गई है। इसमें जो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है उसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन दी गई है। तो इन चार एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए ये phone totally value for money आपको लगा होगा और आप में से सबने इसको परचेस करने का डिसाइड करा होगा। ऑन पेपर अगर मैं देखूं तो येस, ये फ़ोन काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है और ये फ़ोन डेफिनेटली मैं आपको रेकमेंड भी कर सकता हूँ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि फ़ोन में कुछ नेगेटिव पॉइंट्स नहीं है। मेरे एक्सपीरियंस में मैंने कैसा फील करा इस फ़ोन के साथ वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बस एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो सो that जैसे ही मैं कैमरा कंपैरिजन वीडियो अपलोड करूं आपको पता चल जाए। एक बात और बता देता हूँ, सब्सक्राइब करना बनता है यार। Realme 11 Pro Plus की वीडियो भी बहुत जल्द आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूँगा फ़ोन के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से, because first time जब मैंने फ़ोन को होल्ड करा तो येस, फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लीक है। 7.6 mm के राउंड है इसकी थिकनेस और 170 ग्राम्स के राउंड इसका वेट है, तो बहुत लाइट वेट है। अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको स्लीक फ़ोन्स पसंद है तो आपको ये डेफिनेटली पसंद आएगा। मुझे पर्सनली स्लीक फ़ोन्स डेफिनेटली अच्छे लगते हैं, बस यूज़ टू होने में मेरे को कुछ दिन लगे थे because इससे पहले मैं Pixel 7a use कर रहा था जिसकी थिकनेस ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन मेटल का फ्रेम Pixel 7a में भी मिलता है। और Pixel 7a के रिव्यू में मैंने आपको बताया था कि बैक साइड पे प्लास्टिक है, पॉलीकार्बोनेट है, स्क्रैचेस बहुत ईजिली आ जाते हैं। बट Moto Edge 40 में यहाँ पे लेदर फिनिश दी गई है और इस पे स्क्रैचेस आने का तो मतलब ही नहीं बनता। हाँ, बट इसको आपको थोड़ी केयर के साथ रखना पड़ेगा। लेट से पेन की इंक या किसी ने थोड़ा सा पेन चला दिया तो निशान आ जाएगा आपकी फ़ोन की बैक पे और वो ईजिली जाएगा नहीं। तो या तो ब्लैक कलर में परचेस कर लेना, लेदर फिनिश उसमें भी मिलती है। और जो डार्क ब्लू वाला आता है वो अगेन पॉलीकार्बोनेट बैक के साथ आता है, उसको इग्नोर करके लेदर फिनिश वाला ज़्यादा बेटर रहेगा। अब गाइस एक चीज़ है, ये जो स्लीक फ़ोन्स होते हैं ना, इनमें जो पावर बटन है और जो वॉल्यूम कीज़ दी गई हैं ये थोड़ी सी शार्प फील होती हैं जब भी हम इन्हें प्रेस करते हैं, तो थोड़ा सा यूज टू होने में टाइम लगेगा, बट विद टाइम मेरे को भी आदत हो गई है। Now coming to the display, इस फ़ोन की डिस्प्ले मैं कहूँगा कि बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी की ओलेड डिस्प्ले इसमें यूज़ करी है मोटोरोला ने। मतलब 6.55 इंचेस की ये एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है। फ़ोन ज़्यादा चौड़ा फील नहीं होता हाथ में, पर थोड़ा सा टॉल ज़रूर फील होगा आपको। 144 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आती है, फुल एच डी प्लस है जैसे कि मैंने आपको बताया। जो कलर कॉन्ट्रास्ट है डिस्प्ले का वो काफ़ी न्यूट्रल साइड पे रखा गया है, बहुत ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड कलर्स देने की कोशिश नहीं करी है मोटोरोला ने। तो जब मैं इस पर कंटेंट देख रहा था, मूवीज़ देख रहा था, वीडियोस देख रहा था, तो बहुत ही नेचुरल कलर्स ये प्रोड्यूस करी थी डिस्प्ले। एंड ओलेड डिस्प्ले है तो डेफिनेटली बहुत अमेजिंग डीप ब्लैक्स देखने को मिल रहे थे। ये एक H D R ten plus display है, बट नेटफ्लिक्स पे H D R content stream करने का फिलहाल ऑप्शन शो नहीं हो रहा। बट मुझे ऐसा लगता है कि लाइसेंस के लिए मोटोरोला ने अप्लाई कर रखा होगा एंड जैसे ही लाइसेंस मिल जाएगा तो आपको नेटफ्लिक्स पे एच डी आर कंटेंट स्ट्रीम करने का ऑप्शन भी यहाँ पे शो होगा। मूवीज़ देखनी हो, वीडियोस देखनी हो, आपको ये डिस्प्ले बिल्कुल एक फ्लैगशिप फ़ोन जैसा फील दे देगी। एक रीज़न और है जिसकी वजह से मैंने इसमें इतनी ज़्यादा मूवीज़ और वीडियोस एंजॉय करी। थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट में जो इसमें स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं वो लाउड होने के साथ साथ मैक्स वॉल्यूम पे बिल्कुल भी डिस्टॉर्शन मैंने नोटिस नहीं करी, तो बहुत अच्छी क्लैरिटी और बैलेंस साउंड प्रोड्यूस करते हैं इसके स्पीकर्स।
ऐसा ही है। बउआ यहाँ आओ।
हाँ जी सर।
क्या लीजिएगा?
है जी सर।
कौन पूछेगा क्या लीजिएगा हैं?
सॉरी सर, क्या लीजिएगा सर?
चार प्लेट चाउमीन लाओ गरम, चलो।
Okay sir.
फ्रैंकली स्पीकिंग थर्टी थाउजेंड के सेगमेंट में ये one of the best speaker output लगा मुझे। इनफैक्ट ओलेड डिस्प्ले होने की वजह से इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें दिया गया है। ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जस्ट थंब रेस्ट करते ही फोन अनलॉक हो जाता है, काफ़ी फास्ट है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी इसमें आपको मिल जाएगी। तो डिस्प्ले से रिलेटेड यही था और बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। एक चीज़ और बता देता हूँ कि फ़ोन की जो ब्राइटनेस है, डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो बहुत अमेजिंग है। मैंने फ़ोन को काफ़ी टाइम आउटडोर में भी यूज़ करा है, इवन हार्श सनलाइट में भी डिस्प्ले ईजिली विजिबल थी। नाउ परफॉर्मेंस की बात करूं, इसके अंदर मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8020 चिपसेट यूज़ करा है मोटोरोला ने। साथ में जो इनका यूज़र इंटरफेस है वो ऑलमोस्ट स्टॉक एंड्रॉयड जैसा है, जिसकी वजह से कोई ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता, अपार्ट फ्रॉम फ्यू ऐप्स जो मोटोरोला की इनबिल्ट ऐप्स हैं, जैसे कि मोटो सिक्योर। यहाँ आप अपनी कुछ पिक्चर्स, वीडियोस या फिर कुछ ऐप्स को सिक्योर फोल्डर में मूव कर सकते हो, सो that वो जो कुछ ऐप्स हैं वो सीधा आपकी ऐप ड्रॉर में शो नहीं होंगी। इन केस अगर आप अपना फ़ोन किसी को देते हो तो वो एक्सेस ईजिली तो नहीं कर पाएगा। पिक्चर्स वगैरह आप हाइड कर सकते हो। इसी के साथ साथ एक फीचर है इसमें साइड बार, यहाँ पे आप अपनी कुछ फेवरेट ऐप्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हो और ईजिली जस्ट टैप करके उन्हें लॉन्च कर सकते हो। अदर देन that इस फ़ोन के अंदर जो हैप्टिक फीडबैक इंप्लीमेंट करे हैं मोटोरोला ने वो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगे, स्पेशली अगर मैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़ प्राइस को कंसिडर करूँ तो। मतलब जब मैं टाइपिंग कर रहा था तो कहीं ना कहीं फ्लैगशिप फ़ोन जैसी फील आ रही थी। इवन ऐप्स के बीच में जब मैं स्विच कर रहा था तब भी प्रॉपर हैप्टिक्स फील होते हैं एंड ओवरऑल एक्सपीरियंस को काफ़ी एनहांस कर देते हैं। Now coming to the processor, Dimensity 8020, इसके एन टू टू स्कोर आए हैं सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड के अराउंड, जो कि काफ़ी क्लोज है Vivo V27 के। डायमेंसिटी 7200 चिपसेट के साथ आता है Vivo V27 and overall performance के लिए ये phone day to day life में बिल्कुल भी लैग नहीं करता है। 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को ये ईजिली हैंडल कर लेता है। फिर चाहे आप नॉर्मली ऐप ड्रॉर यूज़ कर रहे हो, अपने ऐप्स चेक कर रहे हो या फिर अपनी सोशल मीडिया ऐप्स यूज़ कर रहे हो, ओवरऑल बहुत स्मूथ फील होता है ये फ़ोन। अगर आपको गेमिंग करनी है, let's say Call of Duty खेल रहे हो और high graphics high frame rates पे आपको गेमिंग करना पसंद है, तो ये फ़ोन आपको डिसअपॉइंट तो नहीं करेगा। और इसके अंदर एज सच कोई बहुत ज़्यादा हीटिंग इश्यूज भी आप नोटिस नहीं करोगे। बट मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो डेली एक से दो घंटा गेमिंग करता है अपने फ़ोन में, तो मैं आपको iQOO Neo 7 या फिर Poco F5 जैसे फ़ोन्स रेकमेंड करूँगा। अदरवाइज अगर आप कैजुअल गेमर हो, कभी वीकेंड पे टाइम मिला, एक दो घंटे गेमिंग कर ली, उसके लिए आपके लिए ये फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है वो सफिशिएंट रहेगी। अब मैं क्यों आपको Poco F5, iQOO Neo 7 gaming के लिए रेकमेंड कर रहा हूँ? वेल, एक वीडियो मैं आज रात को दस बज के पंद्रह मिनट पे अपलोड करूंगा, उसमें आपको बता दूंगा, क्योंकि थर्टी थाउजेंड के सेगमेंट में काफ़ी सारे फ़ोन्स हो गए हैं और थोड़ा सा मैं अपना ओपिनियन देना चाहूँगा, तो ज्वाइन कर लेना दस बज के पंद्रह मिनट पे। Well Moto Edge forty out of the box Android thirteen के साथ आता है और मोटोरोला ने दो साल के ओएस अपडेट्स प्रॉमिस करे हैं, तो एंड्रॉयड 14 और एंड्रॉयड 15 तक का आपको अपडेट मिल जाएगा। सिक्योरिटी पैच अपडेट्स आपको तीन साल तक मिलेंगे। बट यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ मोटोरोला के पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए। जो इनका मोटो एज थर्टी है उसमें लगभग दो हफ्ते पहले जाके एंड्रॉयड 13 का अपडेट आया है और उसके अलावा भी काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स हैं मोटोरोला के जिसमें ये ओएस अपडेट बहुत लेट देते हैं। स्पेशली अगर मैं कंपटीशन से कंपेयर करूं तो सैमसंग, गूगल पिक्सल जैसे जो फ़ोन्स हैं, इवन आईफोन्स हैं, वो काफ़ी टाइम पे अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं कंज्यूमर्स को। तो मोटोरोला को थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि टाइम पे अपडेट्स देंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मोटो Edge 40 में रेयर साइड पे जो प्राइमरी कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है OIS के साथ, एक 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है जो मैक्रो शॉट्स कैप्चर करने में भी आपकी हेल्प करेगा। वैसे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कैमरा कंपैरिजन वीडियो का वेट कर लो, मैं कल अपलोड कर दूंगा। अपलोड करते ही डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूंगा, तो चेक कर लेना पूरा डिटेल में। ये कुछ कैमरा सैंपल्स आप देख सकते हो और मुझे नीचे कमेंट करके बताना ज़रूर कि आपको ये कैमरा सैंपल्स कैसे लगे। कुछ कुछ पिक्चर्स में कलर्स थोड़े से बूस्टेड देखने को मिले और एक्यूरेट कलर्स कैप्चर करने में कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ नजर आया मुझे कैमरा। बाकी डिटेल में टेस्ट करूंगा, कंपेयर करूंगा तो बेटर बता पाऊंगा। बाकी ten eighty p thirty F P S पे जब हम वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं तो ये स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है, बट जैसे ही फोर के पे स्विच करते हैं तो वीडियो स्टेबलाइजेशन वहाँ पे नहीं देखने को मिलती स्टेबल वीडियोस, तो ये एक कमी है। फ्रंट कैमरा में स्किन टोन्स थोड़ी सी मैंने और नेचुरल एक्सपेक्ट करी थी। वैसे 32 मेगापिक्सल का इसमें सेंसर दिया है, लेकिन डिटेल्स ठीक है। अब कंपेयर करूंगा तो बेटर बता पाऊंगा। थोड़ी सी पिक्चर सेल्फीज थोड़ी सी और शार्प हो सकती थी। इस फ़ोन में आप एक फिजिकल सिम और दूसरी ई सिम यूज़ कर सकते हो, तो डुअल सिम फ़ोन है। 14 5G के बैंड्स दिए गए हैं। कॉल क्वालिटी अभी तक मुझे एक्सीलेंट लगी है। गाइस, बैटरी की अगर बात करूँ, 4400 एम एच की बैटरी एक इतने ज़्यादा स्लीक फ़ोन में देना बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे मैं अप्रिशिएट करूँगा मोटोरोला को। एंड बैटरी बैकअप मेरे को ये फ़ोन एक दिन का ईजिली दे रहा है। अगर मैं स्क्रीन ऑन टाइम की बात करूँ तो six hours, six and half hours का स्क्रीन ऑन टाइम मुझे इस फ़ोन से मिला है। The best part is 68 watt की फास्ट चार्जिंग को ये सपोर्ट करता है। चार्जर बॉक्स के अंदर अवेलेबल है। कभी लेट हो रहे हो, कहीं जाना है तो जस्ट 15 मिनट 20 मिनट फ़ोन को चार्जिंग पे लगाओगे, फ़ोन 50% चार्ज हो जाए, इससे ज़्यादा क्या चाहिए। तो बैटरी बैकअप को लेके कोई कंप्लेन नहीं है। एंड वैसे ये 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। और अगर आजकल जैसे दिल्ली में काफ़ी बारिश वगैरह हो रही है, आप कहीं बाहर जाते हो, I P sixty eight rating बहुत इंपॉर्टेंट होती है। थोड़ा बहुत पानी फ़ोन में चला भी जाए तो एटलीस्ट आपका फ़ोन ख़राब नहीं होगा। अगेन बोलूँगा, इतने स्लीक फ़ोन में I P sixty eight rating वैसे मैंने एक्सपेक्ट नहीं करी थी। तो कुछ डिपार्टमेंट्स में मोटोरोला ने कमाल का काम करा है। और अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसे कर्व डिस्प्ले वाले फ़ोन्स पसंद है तो डेफिनेटली मोटो Edge 40 आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.